अस्सलामुअलैकुम। तो आज मैं आप लोगों के साथ custardapple यानी कि शरीफ़े या आप कह लीजिए sitafal के milkshake की ऐसी रेसिपी शेयर कर रही हूँ, जिससे जो ये milkshake है वो बहुत ही गाढ़ा, क्रीमी और स्मूथ बन के रेडी होगा और पीने में बहुत ही रिफ़्रेशिंग, एकदम फ्रेश और नेचुरल। तो चलिए शुरू करते हैं रेसिपी को। बिस्मिल्लाह। तो यहाँ पर मैंने एक किलो custardapple ले लिए हैं। ये टोटल छः पीसेस है बड़े साइज़ के, ये पके हुए हैं बिल्कुल। तो इसका हमें पल्प निकाल लेना है अभी। तो यहाँ पर मैंने एक पतीली रख दी है, इसके ऊपर छन्नी रख दी है। ये वही छन्नी है जिसमें हम चावल वगैरह ड्रेन करते हैं। तो इसमें अब पल्प निकाल के हम डालते जाएंगे। तो इस तरह से तोड़ तोड़ कर मैं सारे custardapple में से पल्प निकाल लूँगी। तो सारे ही custardapple में से मैंने इस तरह से पल्प निकाल लिया है। अब ये जो पल्प है उसमें से हमें इसमें जो बीज है, बहुत सारे बीज होते हैं इसमें, उसे अलग कर लेना है। तो हाथों से प्रेस करते जाएंगे हम इस तरह से, जैसे आप देख रहे हो मैं प्रेस कर रही हूँ। और ये करने से इसके अंदर का जो पल्प है स्मूथ वाला, वो नीचे की तरफ छन्नी के नीचे जिसमें जो बर्तन हमने रखा है उसमें जमा होता जाएगा और बीज भी अलग होते जाएंगे। तो जैसे आप ऑलरेडी देख सकते हो बीज काले काले आपको नज़र आ रहे होंगे, तो ये अपने आप इस तरह से अलग होते जाएंगे। तो वो हमें निकाल कर साइड पर कर देने हैं और पल्प इस तरह से जमा कर लेना है। तो नीचे की तरफ बहुत ही स्मूथ वाला पल्प जमा हो जाएगा। छन्नी के ऊपर स्टिफ वाला पार्ट होता है जो custardapple का, जिसमें से बीज निकलते हैं, वो वाला जमा होगा, वो भी हमें इस्तेमाल करने हैं। मैं आपको आगे बताती हूँ कैसे। तो ये आप देख सकते हो ऊपर का स्टिफ वाला पल्प छन्नी के ऊपर रह गया और नीचे स्मूथ वाला पल्प रह, रह गया है, ठीक है। तो अब ये छन्नी के ऊपर वाले पल्प को हमें कुछ इस तरह से इस्तेमाल करना है, मैं आपको दिखाती हूँ। तो मैंने यहाँ पर मिक्सी का बड़ा वाला जार ले लिया है। इसमें मैंने आधा स्टिफ वाला जो छन्नी के ऊपर पल्प था वो डाल दिया है, आधा ही डाला है, आधा हम बाद में इस्तेमाल करेंगे। और इसी पल्प के साथ मैं ऐड कर रही हूँ एक कप जितनी मलाई। आप चाहो तो अमूल फ्रेश क्रीम भी यूज़ कर सकते हो, ये घर की जमा की हुई मलाई है एक कप। अभी आप चाहो तो इस वक्त पे शुगर भी ऐड कर सकते हो। आप कितना मीठा खाना पसंद करते हो इस हिसाब से। मैंने शुगर ऐड नहीं की थी क्योंकि दूध, मलाई, ये जो custardapple है इसमें अपनी अपनी नेचुरली मिठास रहती ही है, तो इस वजह से ये मीठा तो बनता ही है। लेकिन अगर आप ज़्यादा मीठा खाना पसंद करते हो या मेहमानों के लिए बना रहे हो तो अपने हिसाब से आप चीनी ऐड कर देना। अभी मैं ब्लेंड कर लूँगी दोनों चीज़ों को और आप देख सकते हो ये ब्लेंड कर लिया है मैंने अच्छे से। जो पल्प है वो पीस गया है मलाई के साथ और इसका टेक्सचर कुछ इस तरह से बिल्कुल आइसक्रीम की तरह नज़र आ रहा है अभी ये, बिल्कुल थिक और क्रीमी और टेस्ट में भी बहुत गज़ब का लगता है ये। अभी जो स्मूथ वाला पल्प था जो पतीली में जमा हुआ था छन्नी के नीचे वाला, उसमें हमें ये ऐड कर देना है मलाई और पल्प, ठीक है। ये मिक्स कर देंगे हम।
इसके बाद हमें दूध डालते जाना है और इसकी कंसिस्टेंसी एडजस्ट करते जाना है, एक milkshake के फॉर्म में आ जाइए। तो मैं ये दूध डाल रही हूँ, मैंने तकरीबन दो कप के आसपास which is around 400 ml जितना दूध डाल दिया था। दूध डालकर मैं मिक्स करूँगी और आप इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हो, बिल्कुल गाढ़ी दानेदार सी और बहुत ही मज़े का, बिल्कुल नेचुरल फ्रेश और बहुत ही मज़े का लगता है, क्रीमी और थिक। तो बस हमने जो बचा कर रखा था ना पल्प छन्नी के ऊपर, वो अब हम इस्तेमाल करेंगे अभी। तो जो हमारा milkshake बन गया है उसके ऊपर हम गार्निशिंग के लिए डालेंगे और जब ये मुंह में भी आता है ना पीते वक्त तो बहुत मज़े का लगता है। तो आपने अलग से इस तरह से निकाल लेना है और बाद में ऊपर से ऐड करना है milkshake के ऊपर। तो ये हमारा बहुत ही ठंडा ठंडा सर्व करेंगे हम इसे। तो सब सारी चीज़ें ठंडी थी, दूध, मलाई और जो custardapple थे वो भी फ्रिज से ही निकाले थे, तो सारी चीज़ ठंडी थी तो ये ठंडा ही बन के रेडी हुआ था। आप चाहो तो इसे फ्रिज में रख के भी ठंडा कर सकते हो। ज़रूर ट्राई करना इस मज़े की रेसिपी को और मुझे बताना कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। अल्लाह हाफिज़।